ग्वालियर के डबरा में घर के बाहर टहल रहे एक शख्स से दो बाइक सवारों ने पहले नाम पूछा, फिर उसके बाद गोली से उसे छलनी कर दिया। आवाज सुनी तो परिजन बाहर आए और उसे अस्पताल लेकर गए, लेकिन रास्ते में ही उस व्यक्ति ने दम तोड़ दिया। ये पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। जानकारी मिल रही कि मृतक जसवंत ने साल 2016 में ग्वालियर के महाराजपुरा क्षेत्र में अपनी पत्नी और मामा मामी और उनके बेटे पर गोली चलाई थी। गोलीबारी में मामा के बेटे की मौत हो गई थी और इसी मामले में जसवंत को 2018 में उम्र कैद की सजा हुई थी और जसवंत 28 अक्टूबर को पैरोल पर घर आया था। मामा का परिवार इस वक्त कनाडा में रह रहा है, जो कुछ दिन पहले ही भारत लौटा था और मृतक के परिजन और पुलिस हत्या के मामले में कनाडा में रह रहे परिवार पर ही सुपारी देकर हत्या कराने का संदेह जाहिर कर रही है।
वो एक सजा याफ्ता कैदी के रूप में ग्वालियर सेंट्रल जेल में बंद थे। तो 2016 में जो हत्या का अपराध हुआ था, उसमें सजा पड़ी थी। पैरोल पे आने के बाद कल रात में दो अज्ञात व्यक्तियों के द्वारा ये घटना की गई है। 2016 में जो इनके द्वारा जो अपराध किया गया था, वो एंगल भी है। इसके अलावा कुछ अन्य जानकारियाँ भी आई हैं, जिसके आधार पर हम लोग इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं।